Hello friends, welcome to Krishna Academy. दोस्तों स्वागत है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पे। उम्मीद है आप सब बहुत अच्छे होंगे और आप लोग की पढ़ाई भी बहुत शानदार तरीके से चल रही है, क्योंकि PET एग्ज़ाम में आपके बहुत कम समय बचे हैं, तो यही समय है अंतिम जोर लगाने का, अंतिम मेहनत करने का। ठीक है, जितना हो सके अपने जो नोट्स बनाया है उसको रिवाइज़ करिए, बार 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 रिवाइज़ करिए, प्रैक्टिस सेट सॉल्व करिए। यही एक सफलता की कुंजी है ताकि आप आसानी से कम से कम 70-80 नंबर ला सकें। ठीक है, आप में से बहुत सारे लोग बार बार ये प्रश्न पूछ रहे थे कि क्या सर PET एग्ज़ाम टलेगा, तो इसके बारे में आज हम लोग थोड़ा सा बात करेंगे। देखिए, PET एग्ज़ाम टलने का मुद्दा ही क्यों उठा, क्योंकि आप सभी को पता है कि जो UPSSSC PET का जब एडमिट कार्ड जारी हुआ तो सारे बच्चों का, चाहे वो लड़का हो या लड़की, सारे बच्चों का, लड़कियों का ज़्यादातर होम सेंटर रहता है, लेकिन इस बार होम सेंटर लड़कियों का भी नहीं रखा गया है और बहुत दूर दूर से तक सेंटर भेज दिए गए हैं। इवन इतना दूर दूर चला गया है कि बहुत सारे बच्चे ये कमेंट किए कि सर मेरा सेंटर 700 किलोमीटर दूर है, मेरा सेंटर 900 किलोमीटर दूर है, मतलब एकदम समझ लीजिए कि अंतिम छोर पे है। मतलब आप मान लीजिए कि अगर आप पूर्वी क्षेत्र से आते हैं तो सीधे आपको पश्चिमी क्षेत्र के एकदम अंतिम छोर में आपको भेज दिया गया है। इस तरीके का सेंटर मतलब जारी हुआ है। इसके पीछे कारण ये हो सकता है, एक तो बहुत सारे बच्चों ने फॉर्म भरा, 37 लाख बच्चों ने इस फॉर्म, इस PET एग्ज़ाम के लिए फॉर्म भरा है। ठीक है, ऊपर से दूसरी बात की नकल, नकल विहीन जो ये जो इन लोग का वो है उद्देश्य है, इस वजह से भी सेंटर दूर कर दिए हैं ताकि जो सेल्फ सेंटर नहीं रहेगा, या मान लीजिए कि अपने होम स्टेट में सेंटर नहीं रहेगा तो नकल नहीं होगा, लेकिन जुगाड़ करने वाले तो कहीं भी जुगाड़ कर लेंगे, ये भी एक बात है। दूसरी बात यह है कि क्या PET एग्ज़ाम टलेगा, तो इसको लेकर काफ़ी विवाद हुआ है। खासकर गर्ल्स का जो होम सेंटर होता था उनको काफ़ी दूर भेज दिया गया है और लड़कों का भी सेंटर बहुत दूर भेज दिया है। और दूर हो जाने के पीछे का कारण ये है कि बहुत सारे बच्चे एग्ज़ाम ही नहीं दे पाएंगे। एग्ज़ाम इसलिए नहीं दे नहीं दे पाएंगे कि उनका सेंटर दूर हो गया है। बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो असमर्थ हैं, बहुत सारे बच्चे आते हैं मिडिल क्लास फैमिली से, उससे बिलो मिडिल क्लास फैमिली से, जो 700, 800, 9 किलोमीटर की दूरी का खर्चा वहन नहीं कर सकते, चाहे वो बस से जाएं चाहे वो ट्रेन से जाएं, नहीं जा पाएंगे। और 700, 800 किलोमीटर दूर सेंटर जाने का मतलब ये है कि आपको एक दिन पहले पहुंचना पड़ेगा। और जाहिर सी बात है कि अगर आप एक दिन पहले पहुंचेंगे तो आपको क्या करना पड़ेगा, आपको वहाँ पे रूम लेना पड़ेगा, रूम लेके रहना पड़ेगा, या तो आप बाहर फुटपाथ पे सोइए। मान लीजिए कि हम बाहर सोते हैं स्टेशनों पे, अगर हमें मान लीजिए कि डेंगू वेंगू हो गया तो, तो फिर इसकी जिम्मेदारी तो सरकार तो लेगी नहीं। ठीक है, और ऊपर से सरकार बस की व्यवस्था तो कर रही है, लेकिन फ्री में फ्री में बस सेवा चालू नहीं कर रही है, तो ये भी एक ड्राबैक। इतना दूर सेंटर अगर आपने भेजा है तो आपने यूपीटी यूपीआरटीओ से जो बसें निकलती हैं उनको आप फ्री कर दो, सबसे बढ़िया बात है कि भाई उनको फ्री कर दो ताकि बच्चे अपना जाके एग्ज़ाम दे पाएँ, ठीक है, उनका कुछ तो खर्चा बचे, आने जाने का व्यवस्था करिए, बच्चे एडमिट कार्ड दिखाएं और अपना फ्री आप कास्ट अपना ट्रेन से या बस से अपना जर्नी करें। लेकिन ऐसी व्यवस्था अभी सरकार के द्वारा की नहीं गई है। तो सैंतीस लाख बच्चों में से ज़्यादातर बच्चे तो एग्ज़ाम छोड़ ही देंगे, कम से कम दस लाख दस लाख लड़के तो फॉर्म भरी छोड़ दे, खासकर ज़्यादातर लड़कियां एग्ज़ाम छोड़ देंगे क्योंकि उनके घर में कोई है ही नहीं एग्ज़ाम दिलाने के लिए। तो ये सब चीज़ें हैं, तो इन सब चीज़ों की वजह से PET एग्ज़ाम टालने की बात हो रही है। लेकिन PET एग्ज़ाम अब हमें नहीं लगता कि टलेगा, क्योंकि ये सरकार बड़ी सख्त है। एक बार ये जो निर्णय ले लेती है ना तो वो ले लेती है, फिर बदलती नहीं है, ठीक है। आप, आपके पास अब ये ताकत है कि आप सरकार को बदल दीजिए, सरकार तो अपना निर्णय नहीं बदलेगी, लेकिन आपके हाथ में है कि अगली बार आप सरकार ही चेंज कर दें, ठीक है, ताकि कुछ तो राहत मिले। कोई एक ऐसी सरकार आए, चाहे जो भी सरकार हो, चाहे बीएसपी हो, एसपी हो, कोई भी एक ऐसी सरकार आए जो कम से कम छात्र हित की तो बात करे, क्योंकि छात्र हित ही सबसे बड़ा, देश की सबसे बड़ी पूंजी कौन है? युवा है। और हमारे युवा ही अगर इधर उधर भटकेंगे तो फिर क्या ही देश विकास करेगा, क्या ही हम विश्व गुरु बन पाएंगे, कुछ नहीं कर पाएंगे ऐसे, ठीक है। क्योंकि बेरोजगारी दर बहुत तेज़ी से बढ़ रहा है। अगर देखा जाता है आने वाला समय जो है ना, भारत में भूखमरी का शिकार हो जाएगा, इस तरीके का, इस तरीके का माहौल क्रिएट हो रहा है।